और चलिए अब करते हैं आज की पड़ताल। एक मैसेज खूब राउंड मार रहा है। इस बार ये मैसेज फेसबुक पोस्ट की शक्ल में है। पोस्ट में एक तस्वीर है और उसमें खूब सारी गाड़ियां खड़ी हुई दिखाई दे रही हैं। साथ में लिखा हुआ है, जर्मनी में जब सरकार ने पेट्रोल के दाम बढ़ाए तो एक घंटे के अंदर सभी अपनी कारों को रोड पर छोड़कर घर चले गए। दस लाख से भी ज्यादा कार रोड पर खड़ी देखकर सरकार को दाम घटाने पड़े। यदि लोग समझदारी से काम लें तो कोई भी सरकार जनता को बेवकूफ नहीं बना सकती, क्योंकि असल में यह तस्वीर एक अक्टूबर दो हज़ार बारह की है, जर्मनी की नहीं बल्कि चीन की है। संडे का दिन था। चीन की सरकार ने अपनी आबादी को फ्री रोड ट्रैवल का तोहफा दिया। मतलब सड़क से सफर करने पर पहले जो मोटरवे टैक्स देना होता था उसे खत्म कर दिया। संडे के बाद अगले पूरे हफ्ते का नेशनल हॉलिडे था। लोगों ने सोचा इस छूट का फायदा उठाया जाए, छुट्टी पर चला जाए। यही सोचकर हजारों हजार लोग अपनी गाड़ियां लेकर निकल पड़े। खबर के मुताबिक तकरीबन आठ करोड़ साठ लाख लोग अपनी कार लेकर निकल पड़े थे। इतने सारे लोगों के इकट्ठा बाहर निकल आने की वजह से चीन में जगह-जगह पर गाड़ियों का लंबा जाम लग गया। लोग घंटों जाम में फंसे रहे। हजारों लोगों ने जाम की तस्वीर खींचकर सोशल मीडिया पर पोस्ट की। वहां भी यह जाम ट्रेंड करने लगा। उसी जाम की एक तस्वीर the telegraph ने पोस्ट की और उसी फोटो को जर्मनी के लोगों का पेट्रोल की कीमतों के बढ़ाए जाने के खिलाफ मास प्रोटेस्ट बताकर वायरल किया जा रहा है। तो हमारी पड़ताल में यह मालूम पड़ा कि इस तस्वीर के साथ चल रहा मैसेज झूठा है और यह तस्वीर जर्मनी की नहीं बल्कि चीन की है। तो अगर आपके पास भी है कोई ऐसी तस्वीर, वीडियो या मैसेज जिसकी सच्चाई पर आपको शक है, हमें भेजें lallantop mail at Gmail dot com पर और हम करेंगे उसकी पड़ताल।